Welcome in subject go subject go smart class में आप सभी का स्वागत है। फोटोशॉप के इस ट्यूटोरियल में हम सीखेंगे ब्रश का इस्तेमाल करना। हमने पिछले ट्यूटोरियल में सीखा था कि ब्रश का इस्तेमाल कैसे करते हैं और इसमें जो है अलग अलग तरह का डिज़ाइन कैसे बना सकते हैं। उसका जो है हम इस वीडियो में सेकंड पार्ट सीखेंगे कि थोड़ा सा जो है चीज़ हमें जो है और सीखना है उसके अंदर कि किस तरह से जो है ब्रश का यूज़ जो है कलर चेंज करने में भी किया जा सकता है और जो शेप है उसका डिज़ाइन बदलने में भी और डायमीटर चेंज करने में भी। तो आइए जान लेते हैं कि कैसे करते हैं। उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर अभी तक आपने subject go चैनल Subscribe नहीं किया है तो वीडियो के नीचे दिए गए इस Subscribe बटन पर क्लिक करके Subscribe कर लीजिए और साथ में इस बेल आइकन को भी दबा दीजिए। इससे क्या होगा, जब भी इस पर कोई नया वीडियो आएगा तो उसकी जानकारी आपको ईमेल द्वारा प्राप्त होगी। और अगर आपने पहले से ही Subscribe कर रखा है तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो आइए सीखते हैं आज के अध्याय को। तो इसके लिए देखिए, सबसे पहले फोटोशॉप स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे क्लिक करते हैं, फोटोशॉप स्टार्ट हो रहा है। आप देख सकते हैं हमारे सामने फोटोशॉप स्टार्ट होके आ चुका है और यहाँ पे हम यूज़ करेंगे तो चलिए सबसे पहले एक नया फाइल ले लेते हैं, कंट्रोल एन प्रेस करते हैं और यहाँ पे एक जो है नया फाइल क्रिएट कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पे हम यूज़ करने वाले हैं ब्रश। चलिए मैं सबसे पहले आपको ब्रश दिखा देता हूँ कहाँ पे। देखिए यहाँ पे जाएंगे आप तो देखेंगे यहाँ पे ब्रश दिया हुआ है। यहाँ पे जब आप राइट क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दो ब्रश, यहाँ पे एक ब्रश है और एक पेंसिल है, दो चीज़ जो यहाँ पे मिल जाता है आपको। तो यहाँ पे हम यूज़ करने वाले हैं ब्रश टूल। तो ब्रश टूल का बेसिक यूज़ तो मैंने आपको बता दिया था, लेकिन कलर कैसे इसमें चेंज करते हैं और भी कुछ चीज़ें रह गई थी जो हमने जो है नहीं सीखा था, तो इस वीडियो में हम उस चीज़ को सीखेंगे। तो चलिए सीखते हैं। तो सबसे पहले जाते हैं यहाँ पे ब्रश पे, देखिए यहाँ पे आ जाइए, ठीक है। अगर ये चीज़ आपके फोटोशॉप में नहीं आ रहा है तो आप जो है विंडो में जाइए और विंडो में जाने के बाद देखिए कहाँ पे जाना है आपको, यहाँ पे जाना है, ठीक है। देखिए यहाँ पे ऑप्शन है, टूल्स है, ठीक है। और यहाँ पे आपको मिल जाएगा ब्रश। ब्रश पे क्लिक करेंगे तो ये चीज़ जो है एक्टिव हो जाएगा, ठीक है। एक्टिव होकर फिर यहाँ पे आ जाता है ये, ठीक। तो यहाँ पे क्लिक करते हैं। उसके बाद यहाँ पे देखिए ये सारी चीज़ें जो यहाँ पे दी हुई है, तो यहाँ पे हम जो है इन सब चीज़ों को जो है अभी फ़िलहाल यहाँ पे हटा देते हैं, ठीक है। और हम यहाँ से करेंगे बिल्कुल शुरू से, ठीक है। तो चलिए करते हैं। तो देखिए ब्रश जो है यहाँ पे देखेंगे आप, ये जो है ब्लर आ रहा है और यहाँ पे ब्लर आ रहा है तो यहाँ पे हम चेंज करेंगे तो भी देखिए यहाँ पे जो है आप थोड़ा जो है अच्छा आ रहा है, ठीक है। यानी कि आप जो है बिल्कुल शार्प जो है हो गया है, ठीक, इस तरह से। और साइज कैसे बढ़ाया मैंने वो देखिए, राइट क्लिक कीजिए और यहाँ से जाके जो है डायमीटर में आप इसका साइज बढ़ा सकते हैं। और एक चीज़ देखिए यहाँ पे, यहाँ पे जो है आपको जो है मिल जाता है सारे ब्रशेस। और अगर आप यहाँ क्लिक करेंगे तो यहाँ से जो है नया ब्रश जो है ऐड कर सकते हैं प्रीसेट में, ठीक है। तो यहाँ पे जो है प्रीसेट ब्रश जो भी है वो सारे जो है प्रीसेट यहाँ पे सेट है। तो यहाँ से जो है किसी भी तरह का ब्रश जो है डिज़ाइन ले सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे पहले से ही कुछ दिए होते हैं, जैसे ये है तो यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा तो देखिए ये इस तरह से जो है बन रहा है, ठीक है। ये बहुत ही हल्का है, तो चलिए कोई गाढ़ा वाला ले लेते हैं, जैसे ये है तो ये भी बहुत थोड़ा सा हो रहा है, तो कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पे आते हैं ब्रश में और यहाँ पे जाते हैं ब्रश टिप्स में, ठीक है। यहाँ पे देखेंगे आप स्टार दिया हुआ है, आप चाहे तो स्टार जो है यहाँ से ड्रॉ कर सकते हैं। अब ड्रॉ करने के लिए यहाँ पे जो है आपको ये लेना होगा, ठीक है। तो और यहाँ पे लेने के बाद जो है आप स्टार चुन सकते हैं। तो पहले यहाँ पे हम एक अच्छा सा चुन लेते हैं ये वाला, ठीक। और उसके बाद यहाँ पे जाते हैं स्टार में और स्टार में जाके जो है यहाँ से हम बना सकते हैं। तो ये देखिए इस तरह से बन रहा है, ठीक है। और कलर चेंज करना बहुत ही सिंपल है, बस यहाँ पे आपको जाना है और यहाँ से जो है कोई भी कलर आप चुन लीजिए, ठीक है। यहाँ से जाके कलर चुन लीजिए और उसके बाद यहाँ पे बना सकते हैं आप, ठीक है। इस तरह से देखिए, ठीक है, इस तरह से जो है आप जो है ड्रॉ कर सकते हैं। उसके बाद फिर से आते हैं ब्रश में, ठीक है। यहाँ पे ये जो है इसका एंगल दिया हुआ है, तो इसको अगर आप चाहे तो चेंज कर सकते हैं, ठीक है। इस तरह से देखिए, इस तरह से यहाँ प्रीव्यू देखिए, नीचे प्रीव्यू दिखाया जा रहा है इस तरह से, ठीक है। तो इस तरह से जो है चेंज कर सकते हैं। और देखिए यहाँ पे स्पेसिंग, अगर आप स्पेस देना चाहते हैं तो स्पेस दे सकते हैं, ठीक है, स्पेस दे दीजिए। चलिए मैं जो है यहाँ पे हिस्ट्री को ऑन कर लेता हूँ, ठीक है, क्योंकि हिस्ट्री का जो है ज़रूरत पड़ेगा मुझे यहाँ पे। तो हिस्ट्री में जाते हैं, फिर से वाइट में आ गए हम, ठीक है। मैं बार बार नया फाइल नहीं लूँगा, ठीक है। यहाँ पे मैं पीछे जाने के लिए जो है हिस्ट्री का यूज़ कर सकता हूँ। अगर आपको नहीं पता हिस्ट्री का यूज़ कैसे करते हैं तो इसके ऊपर वीडियो हमने पहले ट्यूटोरियल में हमने सीखा था, तो उसमें जाके आप देख लीजिए, आपको जो वहाँ पे ये सीखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए फिर से यहाँ पे आते हैं और अब जाते हैं ब्रश में। आप देखिए यहाँ पे जो है ये स्टार देखिए कितना दूर हो गया, थोड़ा सा इसको पास कर देते हैं हल्का सा, ठीक इतना। अब जो है बना के देखते हैं यहाँ पे, तो देखिए आपको जो है माउस दबा के इस तरह से खींचना है, ये अपने आप जो है इतना जो है स्पेस लेके जो है तैयार हो गया, ठीक है। अब कलर चेंज करना है, कलर चेंज आप यहाँ से कर सकते हैं, ये मैंने आपको पहले बता दिया है। उसके बाद फिर से यहाँ पे जाते हैं, यहाँ पे देखिए इसका जो स्पेस है वो यहाँ से आप बढ़ा सकते हैं और कम करना चाहे तो यहाँ से कम कर सकते हैं आप, ठीक है। देखिए इस तरह का बिल्कुल लाइन हो जाएगा, और बढ़ाना चाहे तो यहाँ से बढ़ा सकते हैं आप। और इस तरह से यहाँ से जो है आप इसको मूव कर सकते हैं। देखिए स्टार जो है मूव हो रहा है, यानी कि जो है उसका एंगल जो है चेंज हो रहा है। उसके बाद शेप डायनेमिक में आ जाइए और यहाँ पे ये मैंने पहले ही वीडियो में आपको बताया था। उसके बाद मिनी डायमीटर भी हो चुका है, ठीक है। एंगल में आ जाते हैं, यहाँ से देखिए एंगल जो है चेंज कर सकते हैं आप, ठीक है। इस तरह से एंगल जो है यहाँ से चेंज हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आते हैं, यहाँ पे दे रखा है राउंडेड जिटर, तो राउंडेड जो है वो आप करना चाहते हैं नहीं करना चाहते। देखिए यहाँ पे स्टार जो है किस तरह का बन गया ये, ठीक है, देख सकते हैं आप, ये देखिए, ठीक। चलिए मैं यहाँ पे जो है वाइट पेज ले लेता हूँ, ब्लैंक हिस्ट्री में जाके, ठीक है, और यहाँ से करते हैं। ये वाइट हुआ नहीं, कोई बात नहीं, यहाँ पे आ हो गया। उसके बाद देखिए ये देखिए स्टार जो है किस तरह का ये बन गया है, ठीक है, ये देख सकते हैं आप, ठीक। तो इस तरह से जो है आप यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद और भी देखते हैं, यहाँ पे ऑन ऑफ है, फेद है यहाँ पे, ठीक है। फेद में जाएंगे आप तो फेद जो है इसका डिज़ाइन होता है एक तरह का, ठीक है। फेद जो है एक तरह का डिज़ाइन होता है, वो जो है आप यहाँ पे यूज़ कर पाएंगे।
ठीक, यहाँ पे फ़िलहाल ये चीज़ें हम जो है धीरे धीरे सीखेंगे आगे आने वाले ट्यूटोरियल्स में। मैं जो है थोड़ा थोड़ा जो आपको सिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। तो इस तरह से कर सकते हैं आप। और यहाँ पे ये जो है इस तरह से, तो यहाँ पे बहुत सारे डिज़ाइन आप देखेंगे तो यहाँ पे जो है मिल जाता है आपको, ठीक है। तो इन सभी चीज़ों को जो है धीरे धीरे आप चलाइए, यूज़ कीजिए। जो चीज़ नहीं आता है कोई दिक्कत नहीं, उसको ज़्यादा नहीं छेड़िए, ठीक है, क्योंकि हो सकता है आपको ज़्यादा प्रॉब्लम आ जाए, तो कोई बात नहीं, कोशिश कीजिए सीखने का, ठीक है। और बाद बाकी जो है चीज़ें मैं आपको लेके चलते रहूँगा स्टेप बाय स्टेप और सिखाते रहूँगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए और चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आप कुछ पूछना या कहना चाहते हैं मुझसे तो वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए, या आप चाहे तो Pixabook.com पे भी अपना सवाल मुझसे जो है पूछ सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।